अब सबसे पहले आप मेरे को ये बता दो कि भाई वेव्स कितने टाइप की हैं बेस्ड ऑन propagation, कि वेव ट्रैवल कर रही है based on travelling, based on propagation. हमारे पास वेव कितने टाइप्स की हैं? नहीं पता। चलो भाई, भाई बेस्ड ऑन propagation हमारे पास वेव दो टाइप की वेव्स है। कौन कौन सी दो वेव्स है? आपने सुना होगा longitudinal waves and transverse wave.
Yes sir.
What is longitudinal waves?
Sir जैसे साउंड है sir, which can not travel in vacuum, मतलब उसको मीडियम की जरूरत चाहिए।
Longitudinal wave को नहीं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, वो तो मैकेनिकल वेव और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के बीच में डिफरेंस है। लॉन्गिट्यूडनल वेव और ट्रांसवर्स वेव के बीच में क्या डिफरेंस है? तो देखो इसको क्या एग्जांपल से समझ रहे हैं कि यार सपोज आपने एक स्प्रिंग ली है, ये आपने एक स्प्रिंग ली है। अब आप क्या कर रहे हो, आप स्प्रिंग का जो ये एक एंड है, सपोज एंड ए, आप इसको टू एंड फ्रो वाइब्रेट करा रहे हो। तो अगर आप स्प्रिंग का end A to and fro vibrate करा रहे हो तो ये जो आपके वाइब्रेशंस है टू एंड फ्रो, ये एंड ए से हमारे कहाँ ट्रेवल कर जाएँगे, एंड बी तक कंटिन्यूअसली ट्रेवल कर जाएँगे। तो इसमें हम क्या देख रहे हैं कि हमारी जो स्प्रिंग है वो कौन सी डायरेक्शन में वाइब्रेट कर रही है, वो हमारी पैरेलली वाइब्रेट कर रही है, और जो हमारी वेव है वो भी इसी सेम डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है। कॉन्सेप्ट रिपीट कर रहा हूं, चेक करो समझ में आया या नहीं आया। मैंने कहा सपोज मैंने एक स्प्रिंग ली, उसको एक एंड बी हमने कनेक्ट कर दिया, फिक्स कर दिया, और एक एंड ए हमारा फ्री है। हम एंड ए को क्या कर रहे हैं, वापस टू एंड फ्रो वाइब्रेट कर रहे हैं। यार अगर आप एंड ए को टू एंड फ्रो वाइब्रेट करोगे ना, तो जो ये वाइब्रेशंस है ये एंड ए से एंड बी तक ट्रेवल कर जाएगी। तो हमारी जो वाइब्रेशंस है वो कैसे ट्रेवल कर रही है, हमारी जो वेव है वो कैसे ट्रेवल कर रही है, वो हॉरिजॉन्टली ट्रेवल कर रही है। तो ये तो हो गई हमारी डायरेक्शन ऑफ वेव। वेयरएज हमारे वाइब्रेशंस कैसे हो रहे हैं, हमारे vibrations parallel to the direction of wave हो रहे हैं। तो जब भी हमारे vibrations parallel to the direction of wave होंगे, वो हमारी कौन सी वेव कहलाएगी, लॉन्गिट्यूडनल वेव।
लॉन्गिट्यूड।
क्या ये चीज समझ में आई है?
Yes sir.
तो आपने इलेवेंथ क्लास के चैप्टर में यही पढ़ा होगा साउंड वाले में कि जब भी साउंड एयर से ट्रैवल करती है तो वो मॉलिक्यूल को कंप्रेस एंड रेयरफैक्शन इस तरीके से चलती है।
Yes sir.
तो उस केस में हमारे molecules to and fro vibrate करते हैं। तो इसलिए हमारी साउंड जब एयर से ट्रैवल करती है तो वो किस टाइप की वेव ट्रैवल करती है, लॉन्गिट्यूडनल वेव। ऐसी हमारे पास यार एक दूसरी वेव होती है ट्रांसवर्स वेव। यार इसका लॉजिक समझना इंपॉर्टेंट है, तभी आपको पोलराइजेशन समझ में आएगा। ट्रांसवर्स वेव, ट्रांसवर्स वेव को आप किस तरीके से इमेजिन करो कि आपने एक स्ट्रिंग ली है, एक रोप ली है, और उसका भी वही एक एंड पॉइंट आपने फिक्स कर दिया है और एक एंड पॉइंट फ्री है।
अब आप क्या कर रहे हो, इस एंड पॉइंट बी को, सॉरी इसको बी ले लेते हैं, इस एंड पॉइंट ए को आप ऊपर नीचे या किसी भी परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जग कर रहे हो। ये जो लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग है इसके किसी भी परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जग कर रहे हो। तो आप एक चीज देखो कि जो मेरी लेंथ है ये अलोंग एक्स एक्सिस है। अब मेरे पास बहुत सारी परपेंडिकुलर डायरेक्शन आ जाएगी जिसमें मैं स्ट्रिंग को वाइब्रेट करा सकता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल इस वायर को नोटिस कर लो कि यार ये वायर ले रहा हूं मैं और मैं कह रहा हूं कि ये वायर की जो लेंथ है इसके पैरेलली, इसके परपेंडिकुलरली मैं वाइब्रेट कराना चाहता हूं। तो एक तरीका है ऊपर नीचे, एक तरीका है लेफ्ट राइट। क्या ये चीज इमेजिन कर पा रहे हो आप?
Yes sir.
डन। तो यार अगर हम इसमें इस स्ट्रिंग को वाइब्रेट कराएं किसी भी परपेंडिकुलर पॉसिबल डायरेक्शन में according to the length of the string, तो उस केस में क्या होगा, सपोज मैंने ऊपर नीचे वाइब्रेट कराया पॉइंट ए को, तो हमारी ये वाइब्रेशंस आगे की तरफ ट्रैवल करेगी। तो यार हमारी वेव की ट्रैवलिंग की डायरेक्शन क्या है, again along the X axis, लेकिन पार्टिकल के वाइब्रेशन की डायरेक्शन क्या है, पार्टिकल के वाइब्रेशन की डायरेक्शन परपेंडिकुलर डायरेक्शन है।
Perpendicular.
तो जब भी हमारे वाइब्रेशंस पैरेलल होंगे वो होगी लॉन्गिट्यूडनल वेव्स, जब भी हमारे वाइब्रेशंस परपेंडिकुलर होंगे तो इस केस में हमारी वो कहलाएगी ट्रांसवर्स वेव। क्या दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया?
Yes sir.
डन। अब आप क्या करना चाह रहे हो, आप इन दोनों वेव्स को किसी एक नैरो पैरेलल ओपनिंग से पास कराना चाह रहे हो और आप देखना चाह रहे हो कि कौन सी वेव फिल्टर हो पा रही है और कौन सी वेव फिल्टर नहीं हो पा रही है। तो इसको अब इस तरीके से इमेजिन करो, भाई मैं इस पेन को टू एंड फ्रो, मतलब आपकी तरफ और मेरी तरफ टू एंड फ्रो वाइब्रेट करा रहा हूं, और ये मैंने एक ओपनिंग ली है, नैरो ओपनिंग, इसको हम कहेंगे स्लिट। तो अगर मैं इस स्लिट के थ्रू इस स्लिट को ऐसे रखूं तो क्या ये मेरे वाइब्रेशंस कट हो रहे हैं या ये वाइब्रेशन पास हो जाएंगे?
सर पास हो रहे हैं।
ये वाइब्रेशन पास हो रहे हैं। मैंने स्लिट को ऐसे 90 डिग्री के एंगल पे रख दिया, पहले ऐसे रखी थी, अब मैंने इसको क्रॉस पोजीशन 90 डिग्री के एंगल पे रख दिया। क्या अभी भी मेरे वाइब्रेशंस फिल्टर हो रहे हैं या पास हो रहे हैं?
No sir.
No sir, पास हो रहे हैं।
Pass.
पास हो रहे हैं। तो यार हमारी लॉन्गिट्यूडनल वेव अगर हम इसको किसी एक ओपनिंग से पास कर रहे हैं तो हमने देखा कि ये फिल्टर नहीं हो पा रही है, इसके वाइब्रेशंस कट नहीं हो पा रहे हैं। तो आपको क्या याद रखना है कि लॉन्गिट्यूडनल वेव हमारी पोलराइज्ड नहीं हो सकती, क्योंकि पोलराइजेशन का मतलब क्या है? पोलराइजेशन का मतलब है कि वेव के कुछ वाइब्रेशंस को कट कर देना। अब आते हैं ट्रांसवर्स वेव पे। तो ट्रांसवर्स वेव में याद रखो हमारे मॉलिक्यूल्स ऐसे अप एंड डाउन वाइब्रेट कर रहे हैं, up and down, up and down. तो मैंने क्या किया, पहले स्लिट को ऐसे रखा, तो क्या इस स्लिट से up and down vibration pass हो जाएंगे? यस, हो जाएंगे।
Yes sir.
अब मैंने स्लिट को क्रॉस पोजीशन में रखा, लेकिन क्या अब मेरे वाइब्रेशंस अप एंड डाउन वाले पास हो पाएंगे इससे?
No sir.
नहीं, अब नहीं हो पाएंगे।
No sir.
तो यार हमने देखा कि ट्रांसवर्स वेव को कट किया जा सकता है, इसको वाइब्रेशंस को फिल्टर किया जा सकता है। तो याद रखो हमारी सिर्फ और सिर्फ ट्रांसवर्स वेव ही है जो पोलराइज्ड हो सकती है।
चेक कर लो, अब यहाँ तक का डिफरेंस समझ में आ गया कि कौन सी वेव पोलराइज हो सकती है और कौन सी वेव पोलराइज नहीं हो सकती।
Yes sir.
Yes.
Done. अब मैं अगर बात करूँ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की, याद रखो जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था, हमारे पास अलग-अलग टाइप की वेव्स है, mechanical waves, electromagnetic wave, matter waves. अगर मैं मैकेनिकल वेव की बात करूँ ना, तो मैकेनिकल वेव दोनों हो सकती है, लॉन्गिट्यूडनल भी और ट्रांसवर्स भी, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हमारी ट्रांसवर्स नेचर की होती है, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को हम फिल्टर कर सकते हैं। तो हम अब यही करेंगे, हम इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को फिल्टर करेंगे और वही हमारा टॉपिक है पोलराइजेशन ऑफ वेव्स। तो चलो यहाँ तक कंप्लीट करो, फिर स्टार्ट करते हैं polarisation of waves.
Done sir.
Done, चलो भैया बढ़िया।
Done sir.
पोलराइजेशन ऑफ वेव्स, भाई बहुत तरीके हैं वेव्स को फिल्टर करने के, लेकिन सबसे पहले हम सबसे सिंपलेस्ट केस लेके चलेंगे, ओपनिंग वाला, स्लिट्स वाला केस। भाई पोलराइजेशन वेव्स में हम क्या कह रहे हैं कि यार अगर मैं एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ले रहा हूं तो मुझे पता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में कौन सी क्वांटिटी है जो वाइब्रेट कर रही है, ऑसिलेट कर रही है।
सर इसके वेक्टर कंपोनेंट्स electric and magnetic.
भाई इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक Field के वेक्टर कंपोनेंट्स, बिल्कुल सही। जैसे अगर मैं आपसे पूछूँ मैकेनिकल वेव में कौन सी चीज है जो वाइब्रेट कर रही है, तो उसके अंदर मीडियम के जो मॉलिक्यूल्स, मीडियम के जो पार्टिकल्स होते हैं वो वाइब्रेट करते हैं। लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में कौन वाइब्रेट कर रहा है, कौन ऑसिलेट कर रहा है? Electric field and magnetic field. और ये दोनों के दोनों हर एक पॉसिबल परपेंडिकुलर डायरेक्शन में वाइब्रेट कर रहे हैं टू the wave direction. जैसे फॉर एग्जांपल मैंने कहा ये मेरी वेव है जो चल रही है अलोंग the x axis. अब क्या होगा, आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों वाइब्रेट करेंगे हर एक पॉसिबल डायरेक्शन में। तो सपोज ये मैंने व्हाइट लाइन ड्रॉ कर दी अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए कि भैया ये है हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड जो वाइब्रेट कर रही है अलोंग वाई एक्सिस। सिमिलरली हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड होगी जो वाइब्रेट कर रही होगी अलोंग जेड एक्सिस। तो इस तरीके से हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड कंटिन्यूअसली वाइब्रेट करती है हर एक पॉसिबल परपेंडिकुलर डायरेक्शन में। अब यार इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ एक दिक्कत है। इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ क्या दिक्कत है? इलेक्ट्रिक फील्ड कंटिन्यूअसली अपनी डायरेक्शन, अपना वेक्टर चेंज कर रही है रैंडमली। जैसे फॉर एग्जांपल इधर इलेक्ट्रिक फील्ड मैंने कौन सी डायरेक्शन में ड्रॉ करी है?
सर अपवर्ड मतलब पॉजिटिव साइड।
अपवर्ड्स, मतलब पॉजिटिव वाई डायरेक्शन में, मतलब positive and negative Y direction में। लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है। इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करती है, कंटिन्यूअसली अपनी डायरेक्शन चेंज करती रहती है, लेकिन रहेगी हमेशा परपेंडिकुलर ही। तो वो कभी अपवर्ड जाती है, कभी जेड डायरेक्शन में ट्रैवल करने लग जाती है, कभी इस तरीके से डायगोनल डायरेक्शन में वाइब्रेट करने लग जाती है। तो ये कंटिन्यूअसली रैंडमली अपना vector direction, vector component change करती जा रही है।
तो हमें क्या करना है? अगर ये हर एक डायरेक्शन में वाइब्रेट करती जा रही है, हम इलेक्ट्रिक फ़ील्ड को रिस्ट्रिक्ट करना चाहते हैं। हम चाहते हैं नहीं, इलेक्ट्रिक फ़ील्ड को हर एक डायरेक्शन में वाइब्रेट नहीं करने देंगे, इलेक्ट्रिक फ़ील्ड को एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही वाइब्रेट करने देंगे, ताकि जो हमारी वेव की इंटेंसिटी है वो रिड्यूस हो जाए। तो उसी चीज़ को पोलराइज करना है, पोलराइजेशन कहते हैं। कैसे पोलराइज होगा, अब उस चीज़ को देखो भाई। हम इस वेव को अब इस तरीके से ड्रॉ करेंगे जो आपको इमेजिन करना है। हमेशा इस तरीके से ड्रॉ होगी वेव। अब arrow upwards and dot, upwards and dot का मतलब क्या है कि भैया कुछ वाइब्रेशंस अप एंड डाउन भी हो रहे हैं और कुछ वाइब्रेशंस हमारे इनवर्ड्स एंड आउटवर्ड्स भी हो रहे हैं। तो इस एरो को तो हम कहेंगे पैरेलल टू the plane. क्या आपको ये चीज समझ में आ रही है? Parallel to the plane.
Yes sir.
और इस डॉट वाले को हम क्या कहेंगे? Perpendicular to the plane.
Perpendicular to the plane.
भाई सब लोग एक बार कंफर्म कर दो, सबको समझ में आ रहा है कि हमने वेव इस तरीके से ड्रॉ क्यों करी है?
Yes sir.
Yes sir.
Done. तो ये मैंने ऐसे ड्रॉ कर दिया। तो यार मुझे दिख रहा है वाइब्रेशंस दो पर्टिकुलर डायरेक्शंस में हो रहे हैं अभी फ़िलहाल जो मैंने अज्यूम किया है, Y direction and Z direction. अब मैं क्या चाहता हूं, इसको एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में फिल्टर करना चाहता हूं। तो जो ऐसे मैंने अभी तरीका बताया वही तरीका हम अपनाएँगे। क्या तरीका है कि यार इसको हम एक नैरो ओपनिंग से पास कर देंगे कि ये भैया हमारे पास एक नैरो ओपनिंग है। तो मेरे को बताओ इस ओपनिंग से कौन से वाइब्रेशन पास हो जाएँगे और कौन से वाइब्रेशंस कट हो जाएँगे?
सर जो पैरेलल है टू the plane वो पास हो जाएँगे और जो परपेंडिकुलर टू the plane है वो नहीं हो जाएँगे।
भाई बिल्कुल सही, हमें दिख रहा है कि ये ओपनिंग हमने इस तरीके से रखी है, तो जो वाइब्रेशंस इसके पैरेलल जा रहे होंगे वो इजीली पास कर जाएँगे। तो अगर मैं इस स्लिट के बाद, इस ओपनिंग के बाद अपनी लाइट रे के वाइब्रेशंस देखूँ तो मेरे को बस इस तरीके से पैरेलल वाइब्रेशंस मिलेंगे। तो ये हमारे वाइब्रेशंस फिल्टर हो गए हैं, तो this is called as polarization, और ये लाइट हमारी कहलाएगी पोलराइज्ड लाइट। अब ये लाइट को पोलराइज किसने किया? इस स्लिट ने किया। तो ये स्लिट हमारी कहलाएगी पोलराइजर। जो भी डिवाइस हमारी लाइट को फिल्टर कर दे, वाइब्रेशंस को फिल्टर कर दे, वो डिवाइस हमारा कहलाएगा पोलराइजर। तो इसको नाम दे देते हैं slit S one. Slit S one will act as a polarizer. लेकिन अब मेरे को कंफर्म करना है, चेक करना है कि यार ये सच में वेव पोलराइज हुई भी है या नहीं हुई। तो कैसे कंफर्म करेंगे कि सच में ये लाइट पोलराइज हुई भी है या नहीं हुई? कैसे चेक करूँ मैं? तो यार अब क्या तरीका है, आपने जो स्लिट वन रखी उससे आपको पता चल गया कि हमारी एक वाइब्रेशन पास हो जाएँगे, एक वाइब्रेशन कैंसिल हो जाएँगे। अब आप एक और स्लिट रखो, और एक और स्लिट आप कैसे रखोगे? बिल्कुल इसके परपेंडिकुलर। अब मेरे पास सिर्फ ये वाले वाइब्रेशंस बचे थे, क्या ये वाले वाइब्रेशन इस सेकंड स्लिट से पास करेंगे?
No sir.
नहीं करेंगे। तो हम जानबूझ के सेकंड स्लिट इस तरीके से हॉरिजॉन्टली रखेंगे। भैया डायग्राम की भावनाओं को समझ जाना, अगर मैं प्रॉपरली ड्रॉ ना कर पाऊँ तो।
कि भैया हम अपनी स्लिट को बिल्कुल क्रॉस पोजीशन में रख रहे हैं, पहले वाले स्लिट के 90 डिग्री के एंगल पे, तो ये हमारे एंगल 90 डिग्री पे हमने दूसरी स्लिट को रखा। अब अगर हमारे पास यहाँ पे कोई वेव आ रही है तो मतलब हमारी ये वाली वेव पोलराइज्ड नहीं थी। अगर यहाँ पे हमारी कोई वेव नहीं आ रही है तो मतलब लॉजिकल क्लियर है कि हमारी ये वेव कंप्लीटली पोलराइज्ड वेव थी। तो ये हमारी सेकेंड स्लिट क्या करने में यूज हुई है? ये सेकेंड स्लिट सिर्फ इतना चेक करने में काम आई है कि हमारी ये जो बीच वाली वेव थी क्या ये पोलराइज थी या नहीं थी, और उसका तरीका है कि इसको क्रॉस पोजीशन में रखो। तो इस सेकेंड स्लिट को हम क्या कहेंगे? एनालाइजर कहेंगे, क्योंकि इसने सिर्फ एनालाइज करके दिया है हमें कि हमें वेव पोलराइज्ड मिली थी या नहीं मिली थी। तो ये पूरा फिनोमिना, ये पूरा प्रोसेस हो गया हमारा पोलराइजेशन का। चेक कर लो, अब इसमें कोई डाउट हो तो पूछ लो।
Done sir.
Done, चलो भाई बहुत बढ़िया। अब नेक्स्ट कॉन्सेप्ट, यार याद रखो हमारे पास अभी मैंने ये दोनों जो स्लिट्स हैं इनको 90 डिग्री के एंगल पे रखा है, इसलिए वाइब्रेशंस कंप्लीटली कट हो गए और मेरे को लास्ट में कोई वेव नहीं मिली, नो वेव। लेकिन सपोज मैं कह रहा हूं कि अगर मैं इस सेकेंड स्लिट को 90 डिग्री के एंगल पे नहीं रखता, किसी और एंगल पे रखता, जैसे ये प-, इस तरीके से है और इस दूसरी स्लिट को बस थोड़े से एंगल से टिल्ट कर देता, तो क्या मेरी पूरी की पूरी वाइब्रेशन कैंसिल हो जाती या कुछ पार्ट कैंसिल हो जाता और कुछ पार्ट पास कर जाता?
सर कुछ पार्ट।
बिल्कुल भाई, आप मेरे को लग रहा है आपको इमेजिन नहीं हो पा रहा है, समझो मैं आपको क्या कह रहा हूं कि पहले मैं नेक्स्ट स्लाइड पे ड्रॉ कर देता हूं आपको समझाने के लिए। भाई मैंने कहा पहले ये मेरी वेव थी जो अनपोलराइज थी, तो इसको ऐसे तीन एरो से मैं ड्रॉ कर देता हूं कि भैया ये हमारी वेव है जो पहले अनपोलराइज थी, तो इसमें हमारे पास दोनों टाइप के वाइब्रेशंस है, perpendicular to the plane and parallel to the plane. यहाँ पे मैंने एक नैरो स्लिट रखी थी, अब मैं सिर्फ ओपनिंग ड्रॉ कर रहा हूं, समझ जाना। ये मैंने एक नैरो स्लिट रखी थी, तो मुझे इतना पता है कि इस नैरो स्लिट से सिर्फ पैरेलल वाइब्रेशंस पास हो जाएंगे और परपेंडिकुलर वाइब्रेशंस बिल्कुल कट हो जाएंगे। लेकिन अब मैं क्या कह रहा हूं, जो मेरी दूसरी स्लिट है उसको मैं बिल्कुल परपेंडिकुलर क्रॉस पोजीशन में नहीं रख रहा, उसको हल्का सा टिल्टेड रख रहा हूं। अगर मैं इसको हल्का सा टिल्टेड रखूं तो आपको साफ पता चल जाएगा कि भैया कुछ पार्ट तो कट हो जाएगा, लेकिन कुछ पार्ट जो इस ओपनिंग के बराबर होगा, कुछ पार्ट इससे क्या कर जाएगा, हमारा पास कर जाएगा। तो इधर अब हमारे पास इंटेंसिटी रिड्यूस हो जाएगी, लेकिन फिर भी कुछ पार्ट तो पास करेगा ही करेगा। क्या आपको ये वाली बात समझ में आई है?
Yes sir.
Done. तो यार हमने क्या देखा कि जो हमारी स्लिट S1 और S2 है, इन दोनों की रिलेटिव पोजीशन या इसको कहें रिलेटिव ओरिएंटेशन, कि इन दोनों के कितना एंगल है, उस पर डिपेंड करेगा कि हमारी जो लास्ट वाली वेव है वो हमें कैसी मिल रही है। क्या वो हमें पोलराइज मतलब थोड़ी सी और फिल्टर्ड मिल रही है, या वो बिल्कुल ही नहीं मिल रही है, पूरी की पूरी कैंसिल हो रही है। ये डिपेंड करेगा इन दोनों के बीच के रिलेटिव एंगल पे। क्या यहां तक का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया?
Yes sir.
बढ़िया। तो यार हम इसको कहेंगे अनपोलराइज्ड वेव। इस अनपोलराइज्ड वेव की जनरली हम इंटेंसिटी ले लेते हैं आई नॉट. तो अगर मैंने इसकी इंटेंसिटी I not ली है तो इसमें तो दो वाइब्रेशंस हो रहे थे, लेकिन यहाँ पे एक वाइब्रेशंस पूरे कट हो गए हैं। तो यार यहाँ पे हमें कितनी इंटेंसिटी मिलेगी? तो याद रखना यहाँ पे हमें इंटेंसिटी बिल्कुल हाफ मिलेगी, I naught by two, I naught by two. तो इसको इंडिकेट कर देते हैं हम I one से। अब जब हम इसको स्लिट एस टू से पास करेंगे तो फिर से कुछ part of the vibration cancel हो गया है, लेकिन पूरा हाफ कैंसिल नहीं हुआ है, कुछ पार्ट कैंसिल हुआ है। और वो कुछ पार्ट कितने पे डिपेंड कर रहा है? इन दोनों के बीच के एंगल पे डिपेंड कर रहा है। तो वही चीज हमारे एक लॉ ने एक्सप्लेन करी, और वो लॉ हमारे लिए इंपॉर्टेंट लॉ है, which is called as law of Malus. भाई लॉ ऑफ मैलूस ने क्या कहा कि जो आपको ये फाइनल रे मिल रही है, इस फाइनल रे का नाम दे देता हूं मैं आई टू, क्योंकि स्लिट I, S to से पास हो रही है। तो उसने कहा कि जो ये आई टू है वो हमारी किस पे डिपेंड करेगी? वो आई टू हमारी I one cos square theta पे डिपेंड करेगी। And this is an important formula that is called as law of Malus, कि I two the final light ray is equals to I one cos square theta. जहां पे आप I one को क्या लिख सकते हो? आप I one को लिख सकते हो I naught by two cos square theta. अब यहां तक और चेक कर लो, यहां तक कोई डाउट है तो पूछ लो।
Done sir.
Done, बहुत बढ़िया,
Sir इसमें जो I one है उसको हम पोलराइज्ड ही मानेंगे।
बिल्कुल I one को हम पोलराइज्ड मानेंगे।
Okay sir.
तो कंफ्यूज नहीं होना है। कुछ बुक्स में क्या गिवन होगा, कुछ बुक्स में आपको ये वाली वेव की इंटेंसिटी गिवन ही नहीं होगी, तो आपको चेंज करने की जरूरत ही नहीं है, बस डायरेक्टली इसके टर्म्स में आंसर देना है आपको। डिपेंडिंग अपॉन the question आपको समझ में आ जाएगा कि मेरे को अनपोलराइज्ड वेव की कितनी इंटेंसिटी गिवन है और पोलराइज्ड वेव की कितनी इंटेंसिटी गिवन है। हमेशा सेकेंड स्लिट से जो वेव पास करेगी हम उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं।
Okay sir.
Similarly अगर मेरे को बता दो, अगर मैं यहाँ पे थर्ड स्लिट रख दूं तो फिर उसकी इंटेंसिटी कैसे कैलकुलेट करोगे? अगर मैं यहाँ पे एक और स्लिट रख दूं तो?
सर अगर I three होगा तो हो जाएगा I two cos square theta.
Very good, cos square theta नहीं होगा लेकिन अब क्यों? क्योंकि थीटा तो आपने किन दोनों स्लिट्स के बीच का एंगल ले लिया, S1 और S2 के बीच में एंगल ले लिया।
S one and S two.
तो फिर जो तीसरी स्लिट होगी हमें उसका एंगल S2 और S3 के बीच का एंगल पता होना चाहिए, या S1 और S3 के बीच का एंगल पता होना चाहिए। हमें कोई ना कोई एंगल की इंफॉर्मेशन गिवन होनी चाहिए थर्ड स्लिट के लिए, तो मैं उसके टर्म्स में फिर अपना आंसर रिप्रेजेंट कर दूंगा। और बाकी अगर नहीं भी समझ में आया तो टेंशन मत लो, अभी एक एग्जांपल दूंगा आपको, उससे भी पूरा क्लियर हो जाएगा।
Done sir.
Done, चलो अब यार ये लाइट को पोलराइज करने के कितने तरीके हैं? तो यार लाइट को पोलराइज करने के हमारे पास बहुत सारे तरीके हैं। तो सबसे पहला तरीका क्या है, जो जनरल तरीका है, that is called as terminal crystal. यार ये एक क्रिस्टल होता है जिसको कट किया जाता है अलोंग इट्स एक्सिस।
इस क्रिस्टल की खासियत क्या है कि इस क्रिस्टल के अंदर जो एक्सिस होती है ना, वो बिल्कुल वही काम करती है जो इधर स्लिट्स की ओपनिंग ने किया है। कि क्रिस्टल की जो एक्सिस होगी, वो सिर्फ़ इस पैरेलल वाइब्रेशन को पास करने देगी और परपेंडिकुलर वाइब्रेशंस को कट कर देगी। तो टर्मिनल क्रिस्टल हमारी लाइट को फ़िल्टर करता है और उसको पोलराइज करता है। और वो इस टाइप का फ़िल्टर होता है, इस टाइप का स्लैब टाइप होता है। और ये उसकी एक्सिस जो बिल्कुल नैरो स्लिट ओपनिंग की तरह काम करती है। आपने इसके बारे में पढ़ी रखा होगा टर्मिनल क्रिस्टल।
Yes sir.
आपको एक चीज़ और बताता हूँ, आप टर्मिनल क्रिस्टल नेट पे भी सर्च कर सकते हो। टर्मिनल क्रिस्टल काफ़ी जगह ना एस्ट्रोलॉजिकल पर्पस के लिए भी यूज़ होता है। जैसे मैंने कहा कि ये लाइट रे को या एनर्जी को फ़िल्टर कर रहा है तो एस्ट्रोलॉजिकल पर्पस में इसको कहाँ यूज़ किया जाता है कि कुछ लोग क्या करते हैं, इसको एज अ पेंडेंट फॉर्म में पहनते हैं, कुछ लोग घर के एंट्रेंस पे लगा देते हैं कि जो नेगेटिव एनर्जी है ये उसको फ़िल्टर कर लेगा और पॉजिटिव एनर्जी को पास करने देगा। तो कहीं ना कहीं इसका एस्ट्रोलॉजिकल रीजंस भी है। जैसे आप चेक करो, ये ऑनलाइन मिलता है अमेज़न वगैरह पे। सेकंड मेथड, भैया सेकंड मेथड हमारा क्या है? सेकंड मेथड है हमारे पास एक और निकोल प्रिज्म। निकोल प्रिज्म भी हमारी लाइट रे को फ़िल्टर कर देता है, एक इमरजेंट रे को पास करने देता है, एक ऑर्डिनरी रे को रोक देता है। ये पूरा थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है, इसके बारे में हम नहीं पढ़ेंगे। थर्ड, थ्योरेटिकल तो आप पूरा पूरा अपने आप पढ़ भी लोगे। थर्ड हमारे पास एक और तरीका है यार, हम रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन या स्कैटरिंग, इन सबसे भी हम पोलराइज कर सकते हैं। रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन या फिर स्कैटरिंग। तो हम थोड़ा सा रिफ्लेक्शन वाला पार्ट भी पढ़ेंगे। और एक और थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ़ व्यू से इंपॉर्टेंट है, दैट इज़ पोलराइड्स। तो हम थोड़ा सा पोलराइड्स के बारे में भी थ्योरेटिकल इंफॉर्मेशन जो है वो आप देख ही लोगे। अब हम स्टार्ट करें अपना कॉन्सेप्ट, टर्मिनल क्रिस्टल पे न्यूमेरिकल स्टार्ट करना है और कुछ नहीं करना बस।
Yes sir.
यहाँ तक पूरा नोट डाउन कर लो, फिर आपको एक न्यूमेरिकल देता हूँ, आप उस पर ट्राई कर लो बस, सीधी सीधी बात।
Done sir.
Done done done. चलो आओ तो भैया स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन वाले पार्ट से। इसमें कुछ ज्यादा था नहीं डिटेलिंग में, मेनली क्वेश्चन है। भाई क्वेश्चन क्या कह रहा है, लेट मी चेक। डन। भैया यार हमारे पास एक लाइट रे गिवन है, अनपोलराइज्ड लाइट रे, उसकी इंटेंसिटी हमें गिवन है आई नॉट. हमने दो स्लिट ली हैं, slit S1 and S2। First case में इन दोनों स्लिट के बीच का एंगल हमें गिवन है 45 डिग्री। सेकेंड केस में हमें इन दोनों के बीच का एंगल गिवन है 90 डिग्री और लास्ट केस में हमें इन दोनों स्लिट्स के बीच का एंगल गिवन है 180 डिग्री। तो आपको बताना है what will be the final intensity of the light ray. I hope question clear होगा, सिंपल क्वेश्चन है। अनपोलराइज्ड लाइट की इंटेंसिटी है आई नॉट. हमने दो स्लिट्स ली हैं S1 S2 और इन दोनों के बीच में पहले केस में एंगल गिवन है 45 डिग्री, सेकंड केस में गिवन है 90 डिग्री और थर्ड केस में गिवन है 180 डिग्री। इन तीनों केसेस के लिए मेरे को बताना है what will be the final intensity of the light ray. मतलब बेसिकली हमें आई टू कैलकुलेट करना है। चलो try to solve it, simple question है बिल्कुल।
नहीं तन्वी, आंसर सही नहीं आ रहा। एक मिनट, आपने अच्छा ठीक है ठीक है, सही है सही है। सेकंड केस का भी बिल्कुल सही। तन्वी आपके तीनों आंसर सही हैं, वेरी गुड। भाई क्या हुआ, बाकियों के आंसर्स क्यों नहीं आ रहे हैं? निशांत काफी क्लासेस में गायब थे, ऐसा क्यों?
सर गया था कहीं।
मतलब बोर्ड एग्जाम्स देते निकल लिए। सुहानी, क्षितिज, सिमरन आंसर्स दो भाई अभी। Diksha very good, first part का आंसर आपका भी सही है, वेरी गुड। चलो सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं भाई। फर्स्ट पार्ट, यार मेरे को पता है सबसे पहले अगर मेरे को अनपोलराइज्ड वेव की इंटेंसिटी I not given है, तो जब ये स्लिट S1 से पास करेगी तो इसकी इंटेंसिटी कितनी हो जाएगी? हाफ हो जाएगी आई नॉट बाई टू।
Sir half.
अब मेरे को स्लिट S2 के बाद वाली इंटेंसिटी बतानी है, तो उसके लिए मैंने आपको डायरेक्टली फॉर्मूला बताया कि हमारे पास जो आई टू आएगी, इसको मैंने कहा था आप I one लिख लो, जो आई टू आएगी will be equals to I one cos square theta. तो बस हमें यही करना है, I one की value I naught by two cos square forty five degree. भाई कॉस स्क्वायर 45 डिग्री कितना होगा? Cos 45 one by root two, one by root two का स्क्वायर वन बाई टू, तो ये हमारे पास आ जाएगा आई नॉट बाई फोर। तो ये हो गया आंसर हमारे फर्स्ट पार्ट का।
Similarly second part, I two will be equals to I one की value I naught by two ही है। अब हमें रखना है cos square 90 degree, cos 90 की वैल्यू 0, 0 का स्क्वायर 0, तो ये भी फाइनल आंसर 0। और similarly I two third case में भाई I naught by two cos square 180 degree, cos 180 degree कितना होता है?
Minus one.
Minus one, तो माइनस वन का स्क्वायर करेंगे तो आएगा 1, तो हमारे पास इसकी इंटेंसिटी आएगी I naught by two.
One.
That's the final answer. Simple question था, कोई डिफिकल्टी थी ही नहीं।
Done sir.
Done, चलो भाई बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ भाई, सबका कंप्लीट हो गया ये प्रीवियस क्वेश्चन?
Yes.
चलो डन, आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यार आप रेशियो ऑफ इंटेंसिटीज बताओ जब हम एक ओरिजिनल लाइट को, मतलब ओरिजिनल मतलब अनपोलराइज्ड लाइट को हम पास कर रहे हैं दो स्लिट से और उन दो स्लिट्स के बीच का एंगल है 45 डिग्री। बस सिंपल सा क्वेश्चन है, रिपीट कर रहा हूं, रेशियो ऑफ इंटेंसिटीज बताना है of original light and the final transmitted light when the angle between the two slits is 45 degree. और ये आया हुआ क्वेश्चन है। कोई ऐसा जिसको क्वेश्चन नहीं समझ में आया हो, क्वेश्चन रिपीट करना हो? तन्वी नहीं, सुहानी वेरी गुड, तुम्हारा आंसर सही है, बढ़िया। तन्वी कहीं सिली मिस्टेक कर रहे हो। क्षितिज बढ़िया। यार इस क्वेश्चन को हमने अभी पीछे ही तो कैलकुलेट किया। मैंने अगर अनपोलराइज्ड वेव की इंटेंसिटी I not ली थी तो ये हो गई हमारी ओरिजिनल लाइट रे। इसको मैंने स्लिट एस वन एस टू से पास किया जब एंगल था 45 डिग्री, तो मेरे पास फाइनल इंटेंसिटी कितनी आई थी? आई नॉट बाय फोर आई थी। तो पिछला क्वेश्चन और ये क्वेश्चन एग्जैक्टली सेम ही तो हो गया, बस वर्डिंग ही तो चेंज हो गई। तो मुझे पता है कि ओरिजिनल लाइट रे जो हमारे पास अनपोलराइज्ड लाइट रे है उसकी इंटेंसिटी अगर आई नॉट ले रहा हूं और फाइनल ट्रांसमिटेड लाइट रे की अगर मैं बात करूं तो फाइनल ट्रांसमिटेड रे की आ रही है आई नॉट बाय फोर। तो अगर मैं इन दोनों का रेशियो लूंगा ओरिजिनल टू द ट्रांसमिटेड, तो हमारे पास रेशियो आएगा फोर is to one.
तन्वी चेक करो आपने कहाँ मिस्टेक करी थी।
यस सर हो गया।
हो गया, चलो भाई
Yes.
ये नेक्स्ट क्वेश्चन दे रहा हूं, ये नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना भाई, ध्यान दो क्वेश्चन पे क्या है भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है कि हमने दो स्लिट्स लिए हैं, ये हो गई हमारे पास स्लिट S1 और ये हो गई हमारे पास दूसरी स्लिट S2। इन दोनों को हमने बिल्कुल क्रॉस पोजीशन में रखा है। आई रिपीट, हमने दो स्लिट ली S1 एंड S2 और इन दोनों को मैंने बिल्कुल क्रॉस पोजीशन में रखा है। तो यहां लिख देता हूं S1 S2 के बीच में कितना एंगल है, 90 डिग्री का एंगल है। अब इन दोनों स्लिट्स के बीच में, इन दोनों स्लिट्स के बीच में हम एक और स्लिट रख रहे हैं S3, जिसको हम कंटिन्यूअसली रोटेट कराए जा रहे हैं at an angle of theta with the S1। तो मैं यहां लिख देता हूं S1 और S3 के बीच में कितना एंगल है, थीटा एंगल है। तो आपको क्या बताना है, what will be the intensity of the final transmitted ray. Question repeat कर रहा हूं, चेक करना भैया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने क्या कहा, मैंने दो स्लिट ली सबसे पहले S1 S2, इन दोनों को परपेंडिकुलर डायरेक्शन में रखा। इन दोनों के बीच में मैंने फिर एक S3 रखा और S3 को मैंने रोटेट कर दिया है at an angle of theta with respect to S1। तो आपको बताना है what will be the final intensity of the wave passing through the slit S2। Original intensity आपको जो लेनी है ले लो। सपोज आप इसको आई नॉट कंसिडर करना चाहते हो तो इसको आई नॉट कंसिडर कर लो, या सिंप्लीफिकेशन के लिए जो आपका मन करे आप ये भी कर सकते हो, इसको टू आई नॉट कंसिडर कर लो और इसको आई नॉट कंसिडर कर लो, जो आपको ज्यादा इजी लगे। लेकिन सब फिर एक ही चीज फॉलो करो। क्या चीज फॉलो करना चाहते हो, ओरिजिनल को आई नॉट लूं या टू आई नॉट लूं?
Sir two I naught.
Two I naught, चलो तो यही लेते हैं, इसी को सॉल्व करो फर्दर। चलो, और आपको बताना है for which angle of theta, for which angle theta final intensity will be maximum. I two will be maximum. ये है आई टू, इसको ले लो आई थ्री, इसको ले लो आई वन जो यहां से पास हो रही है। चलो भैया सॉल्व करना शुरू करो। और किसी को लग रहा है कि अभी भी क्वेश्चन नहीं समझ में आया तो भैया पूछ लो।
साहिल काफी लेट लॉग इन किया।
सर प्रैक्टिकल था आज।
अच्छा ओके, कौन सा प्रैक्टिकल था साहिल?
Sir biology.
आओ फिर तो कुछ पूछ ही नहीं सकता, छोड़ दो। तो भाई आओ साथ में सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, चेक करते हैं। सबसे पहले आप मेरे को ये बता दो, मैंने इसको तो I one लिख ही दिया तो मेरे को इसकी तो टेंशन है ही नहीं, I one की वैल्यू मेरे को पता है आई नॉट होगी, इसके लिए सॉल्व नहीं करना मेरे को। मेरे को बताओ I three की वैल्यू मैं कितनी लिखूं?
Sir I naught by two.
I naught by two क्यों होगा? चलो कंफ्यूज, इधर देखो वापस से। यार मैंने आपको कहा था कि ये स्लिट एस वन है, मैं बस ऐसे ही ड्रॉ कर रहा हूँ, ये स्लिट एस वन है, हमारे पास ये स्लिट एस थ्री है, और इन दोनों के बीच में कितना एंगल है? इन दोनों के बीच में एंगल थीटा है। मैंने कहा था कि मेरी original light ray two I naught है, अब यहाँ स्लिट एस वन से जो लाइट रे पास होगी उसको मैंने I one कहा था, तो I one की वैल्यू कितनी होगी? भाई मुझे पता है फर्स्ट स्लिट क्या करती है, इंटेंसिटी को रिड्यूस कर देती है हाफ से, तो ये तो आई नॉट हो जाएगी। लेकिन अब ये सेकेंड स्लिट बन गई एक तरीके से एस थ्री, तो यहाँ से जो आई टू निकलेगी उसकी वैल्यू, सॉरी I three, क्योंकि इसको मैं I three slit three denote किया है, तो ये I three की वैल्यू कैसे निकालेंगे? तो यार I three की वैल्यू तो लॉ ऑफ मैलस से कैलकुलेट करके निकालेंगे। तो हम I three के लिए क्या लिखेंगे? I three is nothing but it is I one, जो यहाँ वाले इंटेंसिटी है, इनटू कॉस स्क्वायर, और इन दोनों के बीच में एंगल कितना है? इन दोनों के बीच में एंगल है थीटा। तो ये हमारी I three की वैल्यू आ जाएगी I one cos square theta. Check करो क्या इसमें कोई डाउट है?
No sir.
और I one की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देता हूं, I one की वैल्यू थी आई नॉट, तो I naught cos square theta, equation one. तो यार मेरे को I three की वैल्यू मिल गई है। अब ध्यान दो, अब कॉन्सेप्ट थोड़ा सा वैसे हो सकता है। ये मेरी लास्ट स्लिट है एस टू, और मैंने तुम्हें कहा था एस वन और एस टू के बीच में कितना एंगल है? एस वन और एस टू के बीच में 90 डिग्री का एंगल है, और एस वन एस थ्री के बीच में थीटा एंगल है। तो क्या आप मेरे को एस टू और एस थ्री के बीच का एंगल बता सकते हो कितना होगा? एस थ्री और एस टू के बीच का एंगल।
अरे इतना कंफ्यूज क्यों हो रहे हो यार? पहली और लास्ट वाली स्लिट्स, इन दोनों के बीच में 90 डिग्री का एंगल है, इन दोनों के बीच में 90 डिग्री है और यहाँ पे थीटा है, तो भैया इन दोनों के बीच में कितना बचा? 90 माइनस थीटा ही तो बचा।
90 minus Yes.
क्या ये वाली बात समझ में आ गई सबको?
Yes sir.
तो यहाँ पे होगा 90 माइनस थीटा, क्योंकि इन दोनों के बीच में 90 और इन दोनों के बीच में थीटा, तो रिमेनिंग 90 माइनस थीटा बचेगा। तो जब मैं आई टू कैलकुलेट करूंगा तो देखो आई टू के लिए क्या कैलकुलेट करूंगा, आई टू के लिए I three पास हो रही है तो I three into cos square, लेकिन इन दोनों स्लिट्स के बीच का एंगल कितना है? 90 माइनस थीटा है। कॉस 90 माइनस थीटा किसमें कन्वर्ट हो जाता है?
Sine.
तो ये हो जाएगा I three sine square theta. अब क्या करो, इसमें I three की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो। तो I three की वैल्यू कितनी थी हमारे पास इक्वेशन वन से? I three की वैल्यू थी हमारे पास I naught cos square theta और ये साइन स्क्वायर थीटा एडिशनल। तो ये मेरे पास फाइनल इंटेंसिटी आ रही है, ये फाइनल आंसर है जो हमारा क्वेश्चन के फर्स्ट पार्ट ने पूछा था कि what will be the intensity I two. तो यहाँ पे लिख लो आई टू की वैल्यू कितनी होगी, I naught cos square theta into sine square theta. Check कर लो, कोई डाउट है तो पूछ लो।
क्लियर है सर।
क्लियर है, गुड। लेकिन अभी क्वेश्चन का सेकंड पार्ट बचा है। क्वेश्चन का सेकंड पार्ट कह रहा है कि यार मेरे को एंगल बताओ जिसपे ये इंटेंसिटी I to maximum होगी। लेकिन अब एक दिक्कत आ रही है, क्या दिक्कत आ रही है? आई टू की वैल्यू कॉस पे भी डिपेंड कर रही है, साइन पे भी डिपेंड कर रही है। तो अगर मैं एंगल जीरो डिग्री लेता हूं तो एक तो मैक्सिमम हो जाएगा लेकिन एक जीरो हो जाएगा। अगर मैं 90 डिग्री लेता हूं तो फिर से वही दिक्कत आएगी कि एक मैक्सिमम हो जाएगा और एक जीरो हो जाएगा। तो मैं कैसे सॉल्व करूंगा जिससे मेरे को मैक्सिमम वो एंगल मिल जाए जिसपे इंटेंसिटी मैक्सिमम हो? भाई आपको क्या साइन टू थीटा की आइडेंटिटी याद है? मोशन इन अ प्लेन में भी करी थी, साइन टू थीटा की आइडेंटिटी नहीं याद। साइन टू थीटा होता है हमारे पास two sine theta into cos theta.
Cos theta.
तो यार इधर आप वो ही आइडेंटिटी लगाओ, इसका स्क्वायर कर दो, तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारे पास four sine square theta into cos square theta is equals to sine square two theta. तो यार तुम्हें क्या करना है, यही चीज कि यहाँ पे फोर से मल्टीप्लाई कर दो और फोर से डिवाइड कर दो, बस किस्सा खत्म। तो जो मेरे पास आई टू की वैल्यू आई है I naught cos square theta into sine square theta. मैं क्या करूँगा, इसको फोर से ही मल्टीप्लाई करूँगा और फोर से ही डिवाइड कर दूँगा। सेम टर्म से मल्टीप्लाई और सेम टर्म से डिवाइड करते हैं तो ये एक आइडेंटिटी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो हमारे पास आई टू की वैल्यू मिल जाएगी I naught by four into sine square two theta. अब देखो मेरी आई टू की वैल्यू सिर्फ एक ही ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो पे डिपेंड कर रही है, तो अब मैं अपना आंसर कैलकुलेट कर सकता हूं। तो मेरे को बताओ साइन की वैल्यू कौन से एंगल पे मैक्सिमम होती है? अरे साइन की वैल्यू कौन से एंगल पे?
Ninety.
90। तो साइन टू थीटा की वैल्यू वन होनी चाहिए which is at 90 degree. तो टू थीटा की वैल्यू अगर 90 है तो थीटा की वैल्यू कितनी आएगी? 45 Degree आएगी।
Forty five.
किस्सा खत्म। तो एट 45 डिग्री वैसे भी एनालाइज कर सकते थे आप कि अगर दो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो आ रहे हैं तो कौन से एंगल पे इन दोनों की वैल्यू सेम है, तो that is 45 degree. तो यही आंसर हमारे पास आया 45 डिग्री।
Done sir.
Done. चलो भाई बहुत बढ़िया, आ जाए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे।
Yes sir.
Done. तो यार ये हो गया हमारा law of Malus tourmaline crystal वाला। अब आते हैं दूसरा कि हम पोलराइज करेंगे with the help of reflection. तो यार मैंने आपको रे ऑप्टिक्स की ही क्लास में बताया हुआ है कि अगर किसी भी सरफेस पे कोई लाइट रे फॉल डाउन कर रही है तो ये क्या करेगी, ये पार्शियली रिफ्लेक्ट करेगी और पार्शियली रिफ्रैक्ट करेगी। तो हमने यही चीज यहाँ पे नोटिस करी कि इस लाइट रे ने पार्शियली रिफ्लेक्ट किया और इस लाइट रे ने पार्शियली रिफ्रैक्ट किया। तो जब ये लाइट रे पार्शियली रिफ्लेक्ट कर रही है और पार्शियली रिफ्रैक्ट कर रही है तो हमने देखा कि यार ये लाइट रे क्या कर रही है, ये लाइट रे पोलराइज हो रही है। लेकिन ये लाइट रे ऐसे हर एक रैंडम एंगल पे पोलराइज नहीं होगी। हमने देखा कि जो ये रिफ्लेक्टेड रे है, जैसे मैं आपको डायग्राम इस तरीके से ड्रॉ करके दे रहा हूं कि ये मेरी इंसिडेंट रे अनपोलराइज्ड वेव होगी। अगर मेरी इंसिडेंट रे अनपोलराइज्ड वेव है तो इसमें दोनों टाइप के वाइब्रेशंस होंगे, parallel to the plane and perpendicular to the plane. हमने क्या देखा कि यार रिफ्रैक्टेड रे में तो हमारे दोनों वाइब्रेशंस पास कर रहे हैं, दोनों वाइब्रेशंस पास कर रहे हैं, लेकिन रिफ्लेक्टेड रे के अंदर हमारे मेजरली परपेंडिकुलर वाले वाइब्रेशंस ज्यादा पास कर रहे हैं। और ये चीज लॉजिकल भी है। ये चीज लॉजिकल कैसे है यार, आप एक चीज सोचो कि आपके पास एक वॉल है और आप वॉल पे बॉल को हिट कर रहे हो, बॉल को फेंक रहे हो, दो तरीके से फेंक रहे हो। एक आपने बॉल को इस तरीके से फेंका, मतलब परपेंडिकुलर टू the wall, और एक आप बॉल को इस तरीके से फेंक रहे हो, तो कौन सी बॉल रिबाउंड कर जाएगी? डेफिनेटली जो वॉल के कैसे जा रही होगी, परपेंडिकुलर जा रही होगी। क्या ये चीज समझ पा रहे हो आप?
Yes sir.
तो इधर भी वही हो रहा है। रिफ्लेक्शन में हमने देखा परपेंडिकुलर टू the plane वाले वाइब्रेशन स्ट्राइक करके वापस बाउंस बैक कर रहे हैं।
लेकिन ये वेव कितनी ज्यादा पोलराइज होगी, I repeat, इस वेव कितनी ज्यादा पोलराइज होगी ये डिपेंड करेगा इसके एंगल ऑफ इंसिडेंस पे। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ intensity of polarization, intensity of polarization ये हमारा डिपेंड करेगा हमारे एंगल ऑफ इंसिडेंस पे। अब इसमें फिर से एक फिजिस्ट ने अपना एक लॉ निकाला जिसे हम कहते हैं ब्रूस्टर लॉ। उसने क्या कहा कि अगर आप लाइट रे को इस पर्टिकुलर एंगल पे फॉल डाउन करा रहे हो, और इस पर्टिकुलर एंगल का नाम दिया उसने ब्रूस्टर एंगल, कि अगर आप इस लाइट रे को इस पर्टिकुलर एंगल पे फॉल डाउन करा रहे हो तो याद रखो हमेशा रिफ्लेक्टेड रे और रिफ्रैक्टेड रे के बीच में कितना एंगल बनेगा, हमेशा रिफ्लेक्टेड रे और रिफ्रैक्टेड रे के बीच में 90 डिग्री का एंगल बनेगा। और जब भी इन दोनों के बीच में 90 डिग्री का एंगल बनेगा तो हमारी रिफ्लेक्टेड रे पूरी की पूरी पोलराइज्ड वेव होगी। तो इसमें सिर्फ एक ही टाइप के वाइब्रेशंस आएँगे, दूसरे वाइब्रेशंस बिल्कुल भी नहीं आएँगे। It will be completely polarised wave. क्या ये वाला लॉजिक समझ में आ गया है?
Yes sir.
Done. अब हमें क्या करना है, इस एंगल का कुछ ना कुछ रिलेशन निकालना है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के साथ, जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमारे मीडियम का है। तो मेरे को एक चीज सोच के बताओ, सपोज ये मेरा एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन हो गया, इसको आरपी लिख देता हूँ, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। आप बस थोड़ा सा सोच के ये बताओ, आईपी प्लस आरपी की वैल्यू कितनी होनी चाहिए? आईपी प्लस आरपी की वैल्यू कितनी होनी चाहिए? तो भैया इधर देखो, अगर ये एंगल आईपी है तो मेरे को बताओ ये वाला एंगल कितना होगा? ये भी IP होगा।
Sir I P.
Angle of incidence should be angle of reflection. Normal 180 degree का एंगल बनाएगी पूरा ऊपर से लेके नीचे तक। तो ये एंगल आईपी, एंगल आरपी और ये एंगल 90, ये टोटल सम कितना होना चाहिए? ये टोटल सम 180 होना चाहिए।
180.
तो 90 रिमूव कर दिया तो आईपी प्लस आरपी कितना बचा आपके पास? 90 डिग्री बचा या नहीं बचा?
Yes sir.
तो आरपी की वैल्यू कितनी आएगी? आरपी की वैल्यू आएगी 90 माइनस आईपी। यहाँ तक पहले कंप्लीट कर लो और कोई डाउट है तो पूछ लो। बस एक लास्ट स्टेप बचा, स्नेल्स लॉ लगाना है, हमारे पास फाइनल आंसर आ जाएगा।
Done sir.
Done. तो बस अब हमें लास्ट स्टेप क्या बचा कि अब हम लगाएँगे इस पे स्नेल्स लॉ। तो स्नेल्स लॉ के अकॉर्डिंग हम लिखेंगे कि भाई sine I P divided by sine R P must be equals to refractive index of the medium. नीचे आएगा refractive index of the air, जिसको मैंने 1 ले लिया। तो आप इसको लिखोगे sine I P divided by sine I P, uh, R P की वैल्यू हमने देखा 90 minus I P is equals to nu. Sine 90 minus I P किसमें कन्वर्ट हो जाएगा?
Cos I P.
Cos I P, बहुत बढ़िया। Sine I P by cos I P किसमें कन्वर्ट हो गया?
Sir
Tan IP.
तो यही हमारे पास फाइनल रिलेशन मिल गया angle of incidence and refractive index कि भैया मेरे को रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के अकॉर्डिंग अलग अलग एंगल ऑफ़ इंसिडेंस मिल जाएँगे।
tan IP.
अगर मेरे को अलग अलग एंगल ऑफ़ इंसिडेंस मिल गए तो मैं उसके अकॉर्डिंग ये फाइंड कर सकता हूँ कि भैया मेरे को कितने एंगल पे लाइट रे फॉल डाउन करानी है जिससे मेरे को पोलराइज मिल जाए। जैसे फॉर एग्जांपल जब जनरल एक एग्जांपल ले रहा हूँ। सपोज़ मैं कह रहा हूँ कि मेरे को रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मेरे को रिफ्रैक्टिव इंडेक्स गिवन है फोर बाय थ्री तो मेरे को बताओ कितने एंगल पे लाइट रे को फॉल डाउन कराऊं जिससे मेरे को रिफ्लेक्टेड रे पूरी की पूरी पोलराइज मिले।
Sir tan inverse four by three IP.
और tan inverse four by three IP कितना होता है?
53 degrees.
Very good Sahil. तो यार ये हमारे पास आ जाएगा 53 डिग्री क्योंकि देखो आपको मैं फिर से वही बोल रहा हूँ, ये वैल्यूज़ भूलने नहीं है राइट एंगल ट्रायंगल वाली। Three four five angle thirty seven fifty three वाला। Three four five this angle is fifty three और ये एंगल हो गया हमारे पास थर्टी सेवन तो अगर मैं फोर बाई थ्री लिख रहा हूँ perpendicular by base fifty three degree के लिए होगा तो फिफ्टी थ्री डिग्री तो देखो सिंपल लॉजिक था। तो इस लॉ को, इस जो mu equals to tan IP हमने लिखा है, इस लॉ को हम कहते हैं ब्रूस्टर लॉ और एंगल को कहते हैं ब्रूस्टर एंगल बस सिंपल कॉन्सेप्ट
Done sir.
चलो भाई, बहुत बढ़िया। तो इसी पे अब कुछ क्वेश्चन दे रहा हूँ, भैया ट्राई करना है। बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन लगेंगे। ऐसा लगेगा जैसे रिफ्रैक्शन के क्वेश्चन कर रहे हैं बस। तो यार देखो वेव ऑप्टिक्स से जितना भी न्यूमेरिकल पार्ट वाला पोर्शन था वो मैं आपको सारा करा चुका हूँ। अब थ्योरेटिकल पार्ट बचा है निकोल प्रिज्म पोलराइड्स और स्कैटरिंग वगैरह। वो एक बार आप खुद से रीडिंग कर लोगे पूरा। ऑलरेडी आपने बोर्ड एग्ज़ाम्स के लिए भी पढ़ा ही होगा। कोई डाउट फिर भी आए तो भाई पूछ लेना।
Done sir.
डन चलो। तो लेट्स प्रोसीड सबसे पहला बिल्कुल फुद्दू क्वेश्चन जिसे कहेंगे। भैया क्वेश्चन कह रहा है कि हमने देखा, हमने लाइट रे को फॉल डाउन कराया at an angle of incidence 60 degree जब हमने लाइट रे को at an angle of 60 degree fall down कराया तो हमने देखा कि reflected ray and transmitted ray मतलब रिफ्रैक्टेड रे इन दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री आ रहा है। मतलब they are mutually perpendicular to each other तो आपको क्या बताना है? आपको refractive index of the medium बताना है। क्वेश्चन खत्म। कि भैया कोई लाइट रे है जिसको हमने फॉल डाउन कराया at an angle of incidence 60 degree हमने देखा रिफ्लेक्टेड रे और ट्रांसमिटेड रे ये दोनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर हैं। तो इस बेसिस पे हमें बताना है what is the refractive index of the medium.
तन्वी बिल्कुल सही, बढ़िया।
One point seven three two.
साहिल बिल्कुल सही। यार हमें साफ पता चल गया कि अगर ये दोनों परपेंडिकुलर हैं तो ऑटोमेटिकली ये एंगल क्या बन जाएगा हमारा, ये हमारा ब्रूस्टर एंगल बन जाएगा।
Polarizing angle.
तो ब्रूस्टर एंगल बन गया तो सिंपली ब्रूस्टर लॉ लगाना है, mu equals to tan IP. तो यार हमें पता है tan 60 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, tan 60 डिग्री वैल्यू रूट थ्री होती है, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो गया रूट थ्री।
Root three.
अब ऑप्शंस पे डिपेंड है, अगर रूट थ्री की वैल्यू सिंप्लीफाइड करके गिवन है तो उस तरीके से, नहीं जैसा भी आपको सही लगे।
Done sir.
डन। अब सब जनरल क्वेश्चंस दे रहा हूँ, मिक्स चलेगा, interference, diffraction, polarisation, Brewster angle, सब पे मिक्स क्वेश्चन है, तो भैया आप सॉल्व करना शुरू करते जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाई नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हमारे पास कोई लाइट रे है जिसकी फ्रीक्वेंसी हमें गिवन है five into ten to the power fourteen hertz और इसकी हमें वेवलेंथ गिवन है, वेवलेंथ इज 450 नैनोमीटर्स, और ये वेवलेंथ कब है, inside a liquid, found to be this one. हमें क्या क्या बताना है, फर्स्ट पार्ट हमें wavelength of the light ray बतानी है इन वैक्यूम। दूसरा पार्ट हमें बताना है velocity of light in the liquid. Third part हमें बताना है refractive index of the liquid. ये तीन पार्ट कैलकुलेट करने हैं। और क्वेश्चन में ये पहले ही बोला हुआ है speed of light in vacuum is three into ten to the power eight metre per second. चलो try to calculate. Simple question है ये तो, शायद इस टाइप का क्वेश्चन हमने ऑलरेडी कर भी रखा है। फ्रीक्वेंसी गिवन है, इस लाइट रे को हम एयर से ट्रैवल करा के लिक्विड में पास करा रहे हैं, लिक्विड के अंदर वेवलेंथ गिवन है that is 450 nanometres. Speed of light in vacuum given है, हमें कैलकुलेट करना है wavelength in vacuum, velocity of light in liquid and refractive index of the liquid.
अरे क्या हो गया यार, इतना टाइम क्यों लग रहा है? सबसे पहले आप सेकंड पार्ट सॉल्व कर लो, सबसे पहले सेकंड पार्ट सॉल्व करना ज्यादा इजी है। ओके तन्वी गुड। तो आओ भैया यहाँ पे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले मैं सेकंड पार्ट सॉल्व कर रहा हूँ क्योंकि सेकंड पार्ट सॉल्व करना थोड़ा ज्यादा इजी था। भाई velocity of light in a liquid अगर मैं फाइंड कर रहा हूँ, फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होने वाली, इधर होना चाहिए wavelength of the light ray in liquid. Sahil आपके आंसर सही है, वेरी गुड। सेकंड और थर्ड पार्ट के आंसर सही है। तन्वी आपका भी सही। आ, साहिल ये फर्स्ट पार्ट का आंसर, फर्स्ट पार्ट का आंसर भी सही है, वेरी गुड यार, वेरी गुड, सारे आंसर सही है। तो हमें फ्रीक्वेंसी ऑलरेडी गिवन है five into ten to the power fourteen, wavelength भी गिवन है फोर फिफ्टी नैनोमीटर्स, नैनोमीटर्स मतलब ten to the power minus nine metres. तो बस आपको इसको सॉल्व करना है तो आपके पास वेलोसिटी ऑफ लाइट रे आ जाएगी इन लिक्विड। तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो देखो अप्रोक्सीमेटली ये आंसर आना चाहिए two point two five into ten to the power eight metres per second. सब लोग चेक कर लो यही आंसर आ रहा है या नहीं आ रहा सेकंड पार्ट का।
Yes sir.
डन। एक बार आपको वेलोसिटी मिल गया तो अब आप रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और वेवलेंथ इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। सबसे पहले आप कैलकुलेट कर लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला हमें पता है होता है speed of light in vacuum by speed of light in medium, C by V. C की वैल्यू गिवन है, वी की वैल्यू आपको कैलकुलेट करी रख ली आपने फर्स्ट पार्ट में, तो इसका आंसर भी कैलकुलेट कर लो।
Ten to the power eight, ten to the power eight cancel out हो जाएगा, तो बस हमारे पास बचेगा three by two point two five. Calculate करके चेक कर लो, it should come approximately 1.33, that is four by three.
Yes sir.
Done. Uh, Tanvi first part का आंसर नहीं, तन्वी फर्स्ट पार्ट का आंसर सही नहीं आ रहा, एक बार फिर से कैलकुलेट करो, चेक करो। अब बचा फर्स्ट पार्ट का आंसर कि यार हमें वेवलेंथ कैलकुलेट करनी है। तो याद है मैंने आपको ये भी बताया था कि wavelength of a light ray in a medium is nothing but wavelength in vacuum divided by refractive index. आप इस तरीके से भी कैलकुलेट कर सकते हो। तो wavelength in vacuum is nothing but refractive index into wavelength in medium. तो यार अब हमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी पता है 1.33, मतलब बेसिकली फोर बाई थ्री, आप चाहे तो ऐसे लिख लो four by three into wavelength in medium कितना हो गया हमारे पास 450 नैनोमीटर्स। तो ये डायरेक्टली कैंसिल हुआ 150, 4 इंटू 150 हमारे पास आ जाएगा 600, तो हमारे पास आंसर आ गया 600 नैनोमीटर्स।
Done sir.
चलो गुड। किसी और के आंसर्स अगर नहीं आए हैं तो भैया चेक कर लो, कंप्लीट कर लो पहले आराम से।
Done sir.
Done. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन ने कहा है कि हमने यूज करा है सिंगल स्लिट, और सिंगल स्लिट की जो ओपनिंग है, स्लिट विड्थ जो है वो हमने ली है ए। इसको हमने रेड लाइट से इल्यूमिनेट कराया, हमने रेड लाइट यूज करी है और रेड लाइट की वेवलेंथ हमें गिवन है 6500 आर्मस्ट्रॉन्ग। क्वेश्चन कह रहा है for what value of a, for what value of a, first part, first minimum, first minimum occurs at an angle of, occurs at an angle of 30 degree. और सेकंड पार्ट है first maxima occurs at an angle of 30 degree. Question repeat कर रहा हूं भैया, सिंगल स्लिट है तो आप समझ ही गए होंगे डिफ्रैक्शन की बात हो रही है। स्लिट विड्थ गिवन है ए, इसमें हमने रेड लाइट यूज किया और वेवलेंथ 6500 आर्मस्ट्रॉन्ग। क्वेश्चन पूछ रहा है कि हम स्लिट विड्थ कितनी लें जिससे कि हमारा जो फर्स्ट मिनिमम है, फर्स्ट मिनिमम वो अकर करे at an angle of 30 degree, और सेकंड पार्ट कि जो हमारा फर्स्ट मैक्सिमा है वो अकर करे at an angle of 30 degree.
Sir it means कि दोनों के आंसर सेम होंगे कि अलग अलग आएँगे फिर?
दोनों के आंसर्स अलग-अलग आएँगे क्योंकि मैक्सिमा और मिनिमा की कंडीशन अलग-अलग होती है, इसलिए दोनों के आंसर्स अलग-अलग आएँगे।
ये दो अलग अलग पार्ट्स हैं। तो आपको बस कंडीशंस याद रखनी है। मैं बस थोड़ा सा रिकॉल करा रहा हूं ताकि आप इस क्वेश्चन को बहुत आसानी से सॉल्व कर सको। या डिफ्रैक्शन में मैंने आपको बताया था कि हमारा जो पाथ डिफरेंस होगा वो किसके बराबर होगा? हमारा path difference A sine theta के बराबर होता है। जहां पे याद रखना कि थीटा बहुत छोटा एंगल होता है, तो इसको हम जनरली चाहें तो ए थीटा के बराबर भी लिख सकते हैं, लेकिन अभी हमें क्वेश्चन में एंगल की वैल्यू निकालनी है तो हम साइन थीटा को थीटा से रिप्लेस नहीं करेंगे, नहीं तो हम वैल्यू नहीं निकाल पाएंगे। तो ए साइन थीटा, अब मेरे को यहाँ पे कुछ ना कुछ कंडीशंस रखनी है ब्राइट फ्रिंज और डार्क फ्रिंज के हिसाब से। अ, सुहानी आपने फर्स्ट पार्ट का आंसर निकाला है, वेरी गुड यार, वेरी गुड, सही है। तन्वी आपका सही नहीं आ रहा, आपकी पावर्स गलत आ रही है। प्रशांत आपका भी सही आ रहा है, वेरी गुड यार। तो मतलब यार सबको कॉन्सेप्ट पता है, सबको कॉन्सेप्ट रिकॉर्ड है, वेरी गुड। तो मैंने आपको लास्ट क्लास में ही किया है, हमने मतलब कल के ही क्लास में किया है कि भैया अगर हम फर्स्ट मिनिमा की बात करें तो हमारा फर्स्ट मिनिमा के लिए ये कंडीशन क्या होनी चाहिए, ए साइन थीटा किसके बराबर होना चाहिए, एन लैम्डा के बराबर होना चाहिए। और मैं फर्स्ट मिनिमा की बात कर रहा हूं तो एन की वैल्यू कितनी रखूंगा मैं, वन रखूंगा। तो आप सीधे सीधे यहाँ पे लिख दो A sine theta is equals to one lambda. Tanvi ठीक है, साहिल ठीक है, बस पावर आपने नहीं लिख बताई है, वो सही है। चलो अब क्या करना है, sine theta is equals to, sorry हमें तो क्या निकालना था, हमें निकालना था ए की वैल्यू। तो ए की value lambda by sine theta substitute कर दो, सारी वैल्यूज कैलकुलेट कर लो। तो A is equals to lambda की value 6500 angstrom divided by sine 30 degree, sine 30 degree is half. तो आप चाहे तो अपना आंसर आर्मस्ट्रॉन्ग में भी दे सकते हो, आप चाहे तो अपना आंसर प्रॉपर एसआई यूनिट में भी दे सकते हो, that depends upon the option. Angstrom तो सबको पता ही होगा क्या होता है कन्वर्जन आर्मस्ट्रॉन्ग का,
Sir ten raised to power minus ten.
Very good, divided by half. चलो सॉल्व करोगे तो भैया बिल्कुल सही आंसर जिसने भी निकाला उस हिसाब से आंसर बता दो। 1.3 point three into ten to the power minus six आ रहा है। सब लोग चेक कर लो, सबके आंसर यही आ रहे हैं।
Yes sir.
चलो डन।
सर अगर स्टार्टिंग में हम जैसे कि sine theta upon lambda upon A लिखा ना हमने, तो साइन थीटा की जगह वन अपॉन टू पुट कर दे तो इजीली नहीं हो जाना था।
हाँ। साइंस, हाँ स्टार्टिंग में ही कर दो, मैं तो बस स्टेप समझा रहा था, आप तो स्टार्टिंग में ही कर दो, कोई दिक्कत नहीं है।
Okay sir, okay done sir.
हाँ डन। ऐसे ही बस दूसरे पार्ट का कर दो, लेकिन अब दूसरे पार्ट में ध्यान रखना, मैं आपको हजार बार बता चुका हूँ, फर्स्ट मैक्सिमा, फर्स्ट मैक्सिमा मतलब हम सेंटर पॉइंट की बात कर रहे हैं, सेंटर पॉइंट के नेक्स्ट वाले पॉइंट की बात कर रहे हैं।
सर नेक्स्ट वाले।
वेरी गुड, तो मैं आपको वही बोल रहा हूँ, याद रखना फर्स्ट मैक्सिमा को सेंटर पॉइंट मत ट्रीट करना, वो सेंट्रल मैक्सिमा होता है, वो हमें पता ही है कि सेंटर पे हमेशा मैक्सिमा ही बनेगा, तो उसको हम फर्स्ट मैक्सिमा कहते ही नहीं है, उसको हम हमेशा सेंटर मैक्सिमा कहते हैं। तो फर्स्ट मैक्सिमा के लिए भी आपको क्या करना है, क्या कंडीशन थी भैया, ए साइन थीटा आपकी बार किसके बराबर होना चाहिए, three lambda by two के बराबर होना चाहिए, क्योंकि मैंने आपको बताया था थ्री लैम्डा बाई टू हमारा फर्स्ट मैक्सिमा करेगा, क्योंकि थ्री लैम्डा बाई टू का मतलब हम इसको तीन सेगमेंट्स में ब्रेक करेंगे, दो सेगमेंट्स कैंसिल आउट हो जाएँगे, एक सेगमेंट बचेगा लैम्डा बाई टू वाला और वही हमारा मैक्सिमा बनाएगा।
Two N minus one
तो बस वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो और एक ही वैल्यू कैलकुलेट कर लो। तो भैया काफी लोगों ने आंसर्स बिल्कुल सही बताए हैं, कैलकुलेट भी कर लिया है, इसका आंसर आएगा one point nine five into ten to the power minus six metres. बस वेवलेंथ और एंगल इन दो की ही वैल्यू सब्स्टिट्यूट करनी है।
done sir.
डन, चलो दैट्स इट। तो भैया अब आपका काम यही है, इस पूरे चैप्टर को सही से रिवाइज करोगे, मैक्सिमम जितने क्वेश्चन हो सके उतने सॉल्व करोगे, और हम नेक्स्ट क्लास में फिर स्टार्ट कर देंगे अपना next chapter, that is dual nature.
Sir वो तो कर लिया है।
Sorry dual nature कर लिया, एटम्स बाकी है, एटम सेमीकंडक्टर ये सब बाकी है, मैं भूल गया था, डुअल नेचर हम कर चुके हैं।
यस।